फूल नहीं मिले तो बुजुर्ग महिला ने धनिया पत्ती से किया भगवान राम का स्वागत, लोग बोले कलयुग की माता शबरी। madhyapradesh के एक शहर से भगवान राम के प्रति प्रेम भावना दिखाने वाली एक अद्भुत कहानी सामने आई है, जहां पर रामनवमी की शोभा यात्रा को देख एक बुजुर्ग महिला भाव विभोर हो गई और भगवान राम के स्वागत में धनिया की पत्ती बरसा दी। जिसके बाद वहां मौजूद लोगों ने बुजुर्ग महिला की वीडियो बनाई और यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और इसे लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद भी कर रहे हैं। भगवान राम के प्रति इतना प्रेम और भावना देखकर हर कोई गदगद है। वहीं कुछ लोग बुजुर्ग महिला की तुलना सतयुग की माता शबरी से कर रहे हैं। गुरुवार 30 मार्च को madhyapradesh के sironj शहर में रामनवमी पर भगवान राम की शोभा यात्रा निकाली गई। यह शोभा यात्रा जब मुख्य बाजार से होकर सड़क के किनारे सब्जी की छोटी दुकान लगाने वाली बुजुर्ग महिला के सामने से निकली तो उसने देखा कि भगवान राम के स्वागत में लोग उन पर फूल बरसा रहे हैं। यह देखकर बुजुर्ग महिला भाव विभोर हो गई और भगवान राम के स्वागत में उसके पास फूल नहीं थे, उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वह भगवान राम के स्वागत के लिए इतना उत्साहित हो गई कि उसने अपनी दुकान से कुछ धनिया की पत्तियां लाकर भगवान राम की शोभा यात्रा पर न्यौछावर कर दिए। बुजुर्ग महिला की भक्ति और प्रेम देखकर यात्रा में शामिल विकी रघुवंशी ने रामकली की तुलना माता शबरी से की और उन्होंने उनकी वीडियो सोशल मीडिया पर भी शेयर किया। आपको बता दें कि रामकली कुशवाहा लगभग 30 साल से यहाँ सब्जी की दुकान लगा रही हैं। उनके परिवार में अन्य जितने भी सदस्य हैं वह सभी सब्जी की दुकान लगाते हैं। पूरा परिवार अपने खेतों में सब्जी उगाता है और उसे लाकर बाजार में बेचता है और इसी से उनका गुजारा होता है।